नमस्कार दोस्तों, आपका हमारे चैनल नई सुबह में हार्दिक स्वागत है। आज हम आपको बताएँगे एक ऐसा घरेलू नुस्खा जिसके इस्तेमाल से आँखों की रोशनी फिर से बहुत अच्छी हो जाती है। इस नुस्खे से आप खुद अपने में बदलाव देखेंगे कि यह फिर से आपके आँखों की रोशनी को बढ़ा देगा। कैसा भी चश्मा हो, आँखों की रोशनी के लिए 97 परसेंट तक इस नुस्खे से आँखों की रोशनी बढ़ जाती है और इस नुस्खे को तैयार करना भी बेहद सरल है। दोस्तों, हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें, जिससे आपको हमारे सभी नियमित अपडेट्स मिलते रहें, क्योंकि इसी के माध्यम से हम आपके लिए लाते हैं बहुत ही शानदार घरेलू नुस्खे, जिन्हें अपनाकर आप अपना जीवन सुखमय और स्वस्थ बना सकते हैं। हमारी आँखें हमारे शरीर का एक अनमोल हिस्सा है। दिन में होने वाली 90 परसेंट क्रियाओं को हम अपनी आँखों के ज़रिए सेंस कर पाते हैं। बढ़ती उम्र के साथ हमारी आँखों की रोशनी भी धीमी होने लगती है, जो कि एक आम बात है। लेकिन आँखों की रोशनी कम होने के कई और कारण भी हो सकते हैं। अगर आप चश्मे से परेशान हैं और अपनी आँखों की रोशनी दोबारा पाना चाहते हैं तो आप इस नुस्खे को अपना सकते हैं। इससे आपको बहुत ही शानदार फ़ायदे मिलेंगे। आज हम नई सुबह की तरफ़ से आपको बताएँगे कि किस प्रकार आप इस नुस्खे को तैयार करके अपने लिए बना सकते हैं और अपनी आँखों की रोशनी को फिर से बढ़ा सकते हैं। इसके लिए आपको सबसे पहले सामग्री चाहिए केसर, एक छोटी चुटकी केसर चाहिए आपको और एक गिलास सादा पानी। बस इन दोनों चीज़ों के ज़रिए आप आँखों की रोशनी को दोबारा पा सकते हैं। आपको सिर्फ़ केसर की चाय बनानी है, पानी को उबालना है और उसमें केसर डालना है। अगर आप चाहें तो उसमें थोड़ा सा शहद भी डाल सकते हैं, जिससे आपको उसे पीने में अच्छा लगे। इसका सेवन आपको सिर्फ़ रात को सोने से पहले एक गिलास पीना है। केसर की चाय को इस प्रकार बनाकर रात को सोने से पहले इसका सेवन करेंगे तो आपको बहुत ही जादुई नतीजे मिलेंगे। इस केसर की चाय के बहुत ही ज़्यादा फ़ायदे होते हैं। यह ना सिर्फ़ आपकी आँखों की रोशनी को बढ़ा देगा, बल्कि गठिया, कोलेस्ट्रॉल के स्तर को भी अच्छा कर देगा। साथ ही खून की सफ़ाई भी बहुत अच्छी तरह से हो जाती है और इस चाय को पीने से आपके चेहरे पर एक बहुत ही अच्छा ग्लो भी होने लगता है। साथ ही ब्लड सर्कुलेशन भी बहुत अच्छा हो जाता है, जिससे आप पूरा दिन एक्टिव रहते हैं। रोज़ आपको इस तरह इस चाय का सेवन करना है, इससे आपको बहुत ही अच्छे लाभ मिलेंगे और आपकी आँखों की रोशनी बढ़ने लगेगी। तो दोस्तों, ज़रूर अपनाएँ इस आसान से घरेलू नुस्खे को और लाभ प्राप्त करें। और इन घरेलू नुस्खों के कोई साइड इफ़ेक्ट भी नहीं है, इसे आप आसानी से अपना सकते हैं और लाभ प्राप्त कर सकते हैं। हमारा वीडियो आप लाइक और अपने मित्रों के साथ शेयर करना ना भूलें, जिससे वह सभी लोग जानकारी प्राप्त करके लाभ प्राप्त कर सकें। और हमारा चैनल भी तुरंत सब्सक्राइब कर लें, जिससे आपको हमारे सभी नियमित अपडेट्स मिलते रहें। धन्यवाद दोस्तों।